की क्लास में स्वागत है। और जो आपका यूपी बोर्ड माध्यमिक शिक्षा परिषद के द्वारा साइंस का मॉडल पेपर घोषित किया गया है, बताया गया है 2021-22 के लिए, class 10th के लिए, उसी को हम बच्चों हल कर रहे थे, जिसमें से हमने फिजिक्स वाला पोर्शन यानी खंड का और खंड खा जो कि है आपका रसायन शास्त्र का पोर्शन, वो भी हम लोगों ने कंप्लीट हल कर लिया है। अगर आपने अभी तक वीडियो नहीं देखा है तो चैनल पर डला हुआ है बच्चों, चैनल की प्लेलिस्ट पर जाइएगा और class 10th science की भी प्लेलिस्ट है, उस पर भी ये सब वीडियो डले हुए हैं, देख लीजिए। और बहुविकल्पीय प्रश्नों की भी सीरीज़ डली हुई है, बहुविकल्पीय प्रश्न भी महत्वपूर्ण बहुविकल्पीय प्रश्न डले हुए हैं, वो भी देख लीजिएगा। और वो इम्पोर्टेंट प्रश्न है, उसमें से ही जो है एग्जाम में पूछा जाएगा बच्चों। अब चलते हैं खंड का हम लोगों ने बच्चों पूरा कंप्लीट हल कर लिया है और खंड खा जो है वो भी हम लोग हल कर चुके हैं, जो कि केमिस्ट्री का पार्ट था बच्चों। और अब हमें हल करना है खंड गा जो कि है आपका बायोलॉजी का पार्ट। तो यहाँ पर चलिए बिना किसी देरी के आगे बढ़ते हैं। हर प्रश्न का बच्चों जो पहला प्रश्न आएगा वो होगा हर हर खंड का, सॉरी बच्चों, हर खंड का पहला प्रश्न जो रहेगा वो आपका बहुविकल्पीय प्रश्न रहेगा। तो उसी तरह खंड गा का भी पहला प्रश्न बहुविकल्पीय है, जिसमें से बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है, अक्सर एग्जाम में आया है, कई बार रिपीटेड हुआ है ये क्वेश्चन, कि कौन मानव में मादा जनन तंत्र का भाग नहीं है। तो यहाँ पर अगर हम बात कर रहे हैं तो शुक्रवाहिनियाँ जो हैं, शुक्रवाहिका जो है, ये मादा जनन तंत्र का भाग नहीं है। तो यहाँ पर जो है तीसरा वाला विकल्प सही होगा, इंपॉर्टेंट प्रश्न है, आ सकता है बच्चों। फिर इसके बाद है जीवाश्म ऊर्जा का स्रोत है। तो जीवाश्म ऊर्जा का स्रोत यहाँ देखिए कौन सा होगा, यहाँ पर कोयला जो है वो जीवाश्म ऊर्जा का स्रोत है, ठीक है। तीसरा जो विकल्पीय प्रश्न है बच्चों आपका ग वाला, पवन चक्कियों का प्रयोग जो है उपयोग किन कार्यों को करने में होता है। तो पवन चक्की का प्रयोग जो है वो यांत्रिक कार्य जितने हैं उनको करने के लिए हम करते हैं, यांत्रिक कार्य जो हो जाएगा इसका विकल्प सही हो जाएगा। फिर घा है बच्चों, वे पदार्थ जो जैविक प्रक्रम द्वारा अपघटित हो जाते हैं कहलाते हैं। तो जो पदार्थ जैविक प्रक्रम के द्वारा अपघटित हो जाते हैं वो जैव निम्नीकरणीय पदार्थ कहलाते हैं। पहला विकल्प इसका सही होगा, ठीक है। तो इस प्रकार से बच्चों यहाँ पर हम लोगों ने बहुविकल्पी प्रश्नों को कंप्लीट कर लिया है। आगे बढ़ते हैं दूसरे प्रश्न, नेक्स्ट प्रश्न की ओर इसके। फिर यहाँ पर देखिए स्वपोषी जो स्वपोषण के लिए जो है आवश्यक परिस्थितियाँ कौन सी और, और उसके उत्पाद उप उत्पाद क्या हैं, ये आपको बताना है। यहाँ पर देखिए एक एक नंबर दो भागों में डिवाइड, दो नंबर को एक एक नंबर में डिवाइड किया गया है। देखते हैं इसका उत्तर क्या लिखेंगे आप लोग। तो यहाँ पर बच्चों इसका उत्तर आप इस तरीके से लिख सकते हैं कि स्वपोषी पोषण के लिए जो है आवश्यक परिस्थितियाँ कौन सी हैं। तो स्वपोषी पोषण के लिए प्रकाश संश्लेषण आवश्यक है, ठीक है, स्वयं का भोजन बनाते हैं। और प्रकाश संश्लेषण प्रक्रिया क्या होती है, जिसमें सूर्य के प्रकाश की उपस्थिति में पौधे जो हैं अपना भोजन बनाते हैं। तो यहाँ पर हरे पौधे के सूर्य के प्रकाश की उपस्थिति में क्लोरोफिल नामक वर्णक से और जल के द्वारा कार्बोहाइड्रेट का निर्माण करते हैं, ये इस क्रिया में ऑक्सीजन गैस बाहर निकलती है, ठीक है। तो उसके उप उत्पाद को बताना है, आप ये क्वेश्चन लिख लीजिएगा। Six C O two plus twelve H two O, सूर्य का प्रकाश, क्लोरोफिल की उपस्थिति यहाँ पर आवश्यक है। और यहाँ पर बन गया आपका कार्बोहाइड्रेट, पानी और यहाँ पर ऑक्सीजन गैस जो होती है वो मुक्त होती है। ये गैस के रूप में ऐसे आप निशान, तीर का निशान भी दिखा सकते हैं, ठीक है। अतः स्वपोषी पोषण की आवश्यक परिस्थितियों की अगर पूछा गया है कि आवश्यक परिस्थितियाँ सूर्य का प्रकाश, क्लोरोफिल, कार्बन डाइऑक्साइड और जल है, ठीक है। और अगर बात की जाती है कि इसके उप उत्पाद क्या है, यानी क्या बनता है, तो इसके उप उत्पाद हैं ग्लूकोज हो गया आपका, ऑक्सीजन हो गया, जल हो गया और रासायनिक ऊर्जा जो है ये बनती है। तो इस तरह के, इस तरीके से बच्चों इतना इसका उत्तर लिख दीजिएगा। नेक्स्ट प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। इसके बाद बच्चों नेक्स्ट आपका क्वेश्चन है खा, पुष्प के बीजांड का स्वच्छ नामांकित चित्र बनाइए। तो यहाँ पर उसके बीजांड का आपको चित्र बनाना रहेगा। तो इस प्रकार से बच्चों आप इसका चित्र बना सकते हैं। आपके बुक में भी इसका चित्र बना हुआ है, देख करके जो है आप इसके नामांकन जरूर से ध्यान रखिएगा क्या क्या करना है। और इसके चित्र के दो नंबर निर्धारित किए गए हैं। नेक्स्ट प्रश्न की ओर बढ़ते हैं बच्चों। अगला प्रश्न है आपका इंपॉर्टेंट प्रश्न है, जैव निम्नीकरणीय पदार्थ पर्यावरण को किस प्रकार प्रभावित करते हैं? तो जैव निम्नीकरणीय पदार्थ पर्यावरण को किस प्रकार से प्रभावित करते हैं, दो नंबर का प्रश्न है। आइए देखते हैं इसका उत्तर कैसे लिखेंगे आप। इस प्रकार से बच्चों इसका उत्तर लिख दीजिएगा कि जैव निम्नीकरणीय कचड़े के धीमे अपघटन के परिणाम स्वरूप गंध और हानिकारक गैसों की उत्पत्ति होती है और जब मनुष्यों के द्वारा श्वास लिया जाता है तो ये श्वास नलिका में प्रवेश करके बीमारी पैदा कर सकते हैं, ठीक है। और ये जो है जैव निम्नीकरणीय पदार्थों में मुख्य रूप से कार्बन होता है। अपघटन के बाद ये पदार्थ उस कार्बन को वायुमंडल में वापस छोड़ देते हैं, तो इस प्रकार से जो है हमारे पर्यावरण का नुकसान होता है। इसके बाद नेक्स्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न है आपका, ग्यारहवां प्रश्न है, ये भी इंपॉर्टेंट है बच्चों। इसमें जो ग्यारहवां खंड रहेगा उसमें का और खा दो इसके पार्ट रहेंगे ग्यारहवें प्रश्न के बच्चों, जिसका अथवा जरूर दिया रहेगा। और ये प्रश्न थोड़ा बड़ा होगा आपका, चार चार नंबर इसके लिए निर्धारित किए गए हैं। तो यहाँ पर अथवा भी रहेगा, यहाँ ध्यान दीजिएगा अथवे का मतलब है कि या तो आप ये वाला ऊपर वाला कीजिए, जो भी आपको अच्छे से आ रहा हो वो करना, और केवल एक ही करना है, दोनों प्रश्न आपको नहीं करने हैं। और यहाँ पर का का जो अथवा दिया है उसी का अथवा करना है, ऐसा नहीं है कि आप का का दोनों प्रश्न कर दें, अथवा वाला भी और खा वाला करें ही ना, ऐसा बिल्कुल नहीं करना है। तो यहाँ पर जो अथवा वाला प्रश्न है वही आपको करना है। तो यहाँ पर पहला दिया गया है कायिक प्रवर्धन क्या है, उदाहरण सहित उसका वर्णन करना है। तो यहाँ देखिए बच्चों जो सेकंड वाला पार्ट है उसको लेकर के हम चल रहे हैं, जिसमें है मादा जनन तंत्र का स्वच्छ नामांकित चित्र बनाना है तथा इसका जो है वो संक्षिप्त में वर्णन करना है। तो यहाँ पर देखिए, यहाँ पर आप उसका वर्णन कर सकते हैं। यहाँ देखिए तो ये मादा जो जनन तंत्र है उसको प्राथमिक व द्वितीयक लैंगिक अंगों में बांटा गया है, ठीक है। और यहाँ पर देखिए प्राथमिक जनन अंग में आपका अंडाशय आ जाता है, ठीक। इसका द्वितीयक जो लैंगिक अंग, अंग है उसमें आपका इस प्रकार से बच्चों यहाँ पर आप जो है वो लिख सकते हैं द्वितीयक लैंगिक अंग के बारे में, जो कि अंडवाहिनी है, तो उसके बारे में भी आप लिख सकते हैं थोड़ा सा।
और साथ ही बच्चों चित्र बनाना भी ज़रूरी है तो चित्र भी आप ये जो है वो बना दीजिएगा, मादा जनन तंत्र का जो है चित्र आपको बनाना ज़रूरी रहेगा। ठीक है, आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट प्रश्न की ओर बच्चों। यहाँ पर ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, तैयार कर लीजिएगा, चार नंबर का आ सकता है। नेक्स्ट प्रश्न है आपका बच्चों, जो खा वाला है वो है लिंग गुणसूत्र किसे कहते हैं? मानव में लिंग निर्धारण की प्रक्रिया को समझाइए, या तो फिर जीवाश्म क्या है, ये जैव विकास प्रक्रम के विषय में क्या दर्शाते हैं। तो यहाँ पर हम पहला वाला खा का ले रहे हैं बच्चों, ये भी चार नंबर का प्रश्न है, इसको दो भागों में डिवाइड कर दिया गया है, जिसमें आपको बताना होगा कि लिंग गुणसूत्र किसे कहा जाता है। इसको लिखने पर आपको जो है वो दो नंबर मिलेंगे, साथ ही उसके निर्धारण की प्रक्रिया जो है, लिंग निर्धारण की प्रक्रिया को समझाने के भी दो नंबर निर्धारित किए गए हैं। तो गुणसूत्र जो लिंग का निर्धारण करते हैं, लिंग गुणसूत्र कहलाते हैं बच्चों। और मानव में गुणसूत्र का तेईसवां जोड़ा जो है लिंग सूत्र का होता है, और मादा में यह एक्स एक्स रूप में और नर में यह एक्स वाई रूप में होता है। यहाँ पे मानव में लिंग निर्धारण की जो प्रक्रिया है ये बताई गई है, इसको आप बच्चों इसी तरीके से जो है लिख सकते हैं, समझ सकते हैं और अच्छे से इसको याद भी कर लीजिएगा बच्चों। ये भी क्वेश्चन इंपॉर्टेंट प्रश्न है बच्चों। इसके अलावा बच्चों इस तरीके का चित्र भी आप जो है ज़रूर बना दीजिएगा लिंग निर्धारण के लिए। यहाँ पर नर और मादा का जो है, नर का एक्स वाई और मादा का एक्स एक्स जो है किसके साथ में मिलेगा, तो किस प्रकार से जो है निषेचन के बाद जो है वो आ, लिंग का निर्धारण होगा, ये चित्र भी आप दर्शा दीजिएगा। तो मानव में जो निषेचन के फलस्वरूप पचास प्रतिशत जो है वो मादा संतति और पचास प्रतिशत जो है वो नर संतति होने की संभावना होती है। इस प्रकार लिंग निर्धारण में नर जो है वो वाई गुणसूत्र या नर युग्मक की महत्वपूर्ण भूमिका होती है। ठीक है, तो इस प्रकार से इसको इस कंप्लीट उत्तर इस तरीके से बना करके लिखिएगा। इंपॉर्टेंट प्रश्न तैयार कीजिएगा। इस प्रकार से बच्चों अब यहाँ पर जो आपका लास्ट प्रश्न है, बारहवां प्रश्न है, ये ध्यान दीजिएगा, ये प्रश्न आपका सात नंबर का टोटल आएगा। तो यहाँ पर भी अथवा आपको ज़रूर मिलेगा, या तो ऊपर वाला प्रश्न कीजिए या तो नीचे वाला कीजिए। तो यहाँ पर देखिए मानव पाचन तंत्र का नामांकित चित्र बनाना है, बना करके आमाशय तथा क्षुद्रांत में होने वाली पाचन की क्रिया का वर्णन करना है, या तो ये कीजिए। तो यहाँ चित्र के भी नंबर निर्धारित है, तीन नंबर, और उसके साथ जो है उसमें होने वाली पाचन क्रियाओं वगैरह का वर्णन जो है वो करने के लिए भी निर्धारित किए गए हैं अंक। और इसके अलावा अगर आपको नीचे वाला क्वेश्चन आ रहा हो तो नीचे वाला आप कंप्लीट जो है अच्छे से कीजिएगा, दोनों क्वेश्चन अच्छे से तैयार कर लीजिएगा बच्चों, दोनों ही प्रश्न इंपॉर्टेंट है। तो यहाँ पर जो है थोड़ा सा देख लीजिए, आपने जनरली इसको ये दोनों क्वेश्चन आपने बुक में पढ़ ही लिए होंगे। तो पाचन तंत्र के बारे में हम एक बार देख लेते हैं, उसका चित्र आपको नामांकित बनाना है जो कि आपकी बुक में भी बना हुआ है। तो इस प्रकार से बच्चों जैसा दिख रहा है वैसा चित्र आपको बनाना रहेगा, कलर करने की ज़रूरत नहीं है, आप केवल जो है वो पेंसिल की सहायता से इसका नामांकन ज़्यादा ज़रूरी है। मेन चीज़ जो है वो आपको उसमें जो नामांकन है वो बताना है और कौन सी चीज़ें क्या क्या है वो आपको बताना है। ये आपको मानव के पाचन तंत्र का जो है नामांकित चित्र बहुत अच्छे से तैयार कर लेना है, महत्वपूर्ण प्रश्न है, आ भी सकता है बच्चों फाइनल आपके कल के पेपर में भी। साथ ही बच्चों उसमें पाचन की क्रिया को भी आपको समझाने के लिए लिखा गया है, तो उसमें जो है आमाशय में किस प्रकार से पाचन की क्रिया होती है और साथ ही जो है क्षुद्रांत में पाचन किस तरीके से होता है। तो यहाँ दोनों टॉपिक पे जो है वो पाचन की क्रिया को आप अच्छे से समझा सकते हैं। तो यहाँ पर देखिए जिस तरीके समझाया गया है, बताया गया है, उसी तरीके से जो है आप लिख सकते हैं या तो फिर अपने शब्दों में भी अपने मन से भी लिख सकते हैं। तो ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, इसको ज़रूर से तैयार कर लीजिएगा बच्चों।